तो आदाब, नमस्कार, गुड इवनिंग, सत श्री अकाल। एक बार फिर आप तमाम लोगों का स्वागत है crime Tak की कहानी के इस एपिसोड में। उम्मीद है पूरी फैमिली अच्छी होगी, बस मैं ही दो दिन से अच्छा नहीं था। आ, आपको बताया था एक लास्ट पैर में चोट लग गई थी, हालांकि टेटनस का इंजेक्शन भी लगा लिया था, लेकिन फिर शायद थोड़ा सा इन्फेक्शन हो गया, तो पैर ज़मीन पर रखा नहीं जा रहा था। दफ्तर के लिए कल तैयार हो चुका था, लेकिन फिर हिम्मत नहीं हुई चलने की भी, तो फिर बीवी ने भी डांट दिया कि आज निकलो मत, तो घर पे ही था और इस वजह से कल की कहानी भी मिस हुई। तो कल की कहानी नहीं थी, उसकी वजह यही थी। लेकिन अब ठीक हूँ, डॉक्टर को दिखाया तो बाकी सब चीज़ें कल से बेहतर हो गई। अब चला भी जा रहा है, रफ्तार भी वही है पैर की। अब आते हैं आज की कहानी के ऊपर। और हाँ, बहुत शुक्रिया आप लोगों का, बहुत सारे मेल मिले, उसमें पढ़ा तो दिल से शुक्रिया, आप लोग इतना प्यार करते हैं, थैंक यू वेरी मच. अब आज की कहानी पर आते हैं। आपको मैंने शायद इसी crime Tak की कहानी में एक कहानी सुनाई थी, मोहसिन फ़खरीज़ादा, जो कि ईरान के न्यूक्लियर साइंटिस्ट, बल्कि वहाँ के FATHER OF THE BOMB कहा जाता है। मतलब ईरान में अगर न्यूक्लियर को लेकर कुछ है, हालांकि अभी भी ये कहते हैं कि ईरान के पास कोई न्यूक्लियर वेपन नहीं है और इसको लेकर अमेरिका और ईरान में हमेशा खींचातानी रहती है, लेकिन अगर है तो कहते हैं ये मोहसिन फ़खरीज़ादा उनके सबसे बड़े साइंटिस्ट थे। Last year twentieth November two twenty twenty Tehran में, ईरान की राजधानी में, चलती हुई कार में गोली मारकर उनकी हत्या कर दी गई थी। वो पूरी हत्या और उसको लेके ईरान ने तब भी कहा था कि इसके पीछे इसराइल का हाथ है, अमेरिका की तरफ भी उंगलियां उठी, लेकिन उसका सच अब सामने आया। ये एक ऐसा राज था जो ईरान भी नहीं जानता था, लेकिन ये राज फाश भी किसी और ने नहीं किया, बल्कि इसराइल की ही एक न्यूज़पेपर ने किया और उसने पूरी कहानी बताई कि कैसे इस ईरानी साइंटिस्ट को मारा गया। शायद दुनिया का ये पहला ऐसा मामला है जिसमें जिस तरीके से कत्ल हुआ, सैकड़ों मील दूर मोसाद के जो एजेंट वो ट्रिगर दबाते हैं और सैकड़ों मील दूर गोली चलती है और निशाना इतना परफेक्ट कि जिसे मारना था सिर्फ उसी को गोली लगती है, जबकि उसके बराबर में उनकी वाइफ भी बैठी थी, ड्राइवर भी था, आगे पीछे करीब चौदह कमांडो थे, लेकिन किसी को कोई नुकसान नहीं होता। तो ये कहानी क्या है, उससे पहले थोड़ा सा बैकग्राउंड समझ लीजिए। ईरान में लगातार अमेरिका ये एक इल्ज़ाम लगाता रहा है, जैसे इराक पर भी था, कि ये न्यूक्लियर परमाणु बम और ये सारे बनाने की कोशिश कर रहा है और इनके न्यूक्लियर बहुत सारे प्रोग्राम चल रहे हैं, उसको लेकर ईरान पे बहुत सारे सैंक्शंस, बहुत सारी पाबंदियां भी हैं। 2002 के आसपास ये सारी चीज़ें चली आ रही हैं। अमेरिका के जो लास्ट प्रेसिडेंट थे डोनाल्ड ट्रंप, वो इसके सख्त खिलाफ थे, बल्कि कुछ ऐसे समझौते थे न्यूक्लियर को लेकर उन्होंने वो भी खारिज कर दिया। तो वो कट्टर इस बात के विरोधी थे कि ईरान कोई न्यूक्लियर प्रोग्राम या प्लान चलाए।
और इसीलिए ईरान और अमेरिका के बीच में रिश्ते इतने ख़राब थे कि बीच में तो दोनों के बीच में जंग हाँ होने की भी नौबत आ गई थी। ईरानी एक अफसर सुलेमानी, जनरल सुलेमानी, उनका भी इराक में कत्ल हुआ था पिछले साल। उसको लेके ईरान ने धमकी दी थी अमेरिका को और ये भी कहा था कि जो भी दुश्मन उसे छोड़ेंगे नहीं। तो ये सारी चीज़ें चली आ रही थी। अब ईरान के पास अगर न्यूक्लियर वेपन होता है तो सबसे ज़्यादा नुकसान किसको होगा? वो जो पूरा रीजन है उसमें अगर देखें तो ज़्यादा इसराइल इसराइल को ख़तरा है। और यही वजह है कि इसराइल कभी नहीं चाहता कि ईरान एक न्यूक्लियर वेपन कंट्री बने। सिर्फ इसराइल नहीं, अमेरिका भी, और इवन सबसे हैरानी की बात यह कि जो अरब देश हैं वो भी नहीं चाहते कि ईरान के पास इस तरह का न्यूक्लियर वेपन हो, क्योंकि अरब देशों की भी ईरान से अलग लड़ाई है, यहाँ पे शिया सुन्नी वाली भी चीज़ें हैं। तो कुल मिलाकर ईरान तमाम लोगों से घिरा हुआ, लेकिन उसकी हालत इराक जैसी नहीं हुई जहाँ पे अमेरिका ने हमला किया, सद्दाम हुसैन को हटाया, फिर कठपुतली सरकार बनाई। ईरान का चाहे तेल हो या ईरान के बाकी चीज़ें हों, ईरान ने हमेशा कहा कि वो अपनी इज्जत से समझौता नहीं करेगा और यही वजह है कि ये लड़ाई लगातार चल रही है। तो ईरान के मिसाइल प्रोग्राम पर लगातार दुनिया की नज़र रही, ख़ासतौर पर अमेरिका की और उससे भी ज़्यादा इसराइल की। और इसी दौरान में ये सारे इल्ज़ाम भी लगते रहे। 2014 में ये कहा गया कि मोहसिन फ़खरीज़ादा को ईरान के न्यूक्लियर प्रोग्राम का हेड बनाया गया। अब मोहसिन फ़खरीज़ादा वो शख्स हैं जिनकी न्यूक्लियर और इन सारी चीज़ों में एक बड़ी पहचान है। जैसे यहाँ डॉक्टर अपने अब्दुल कलाम या फिर जो पाकिस्तान का एक कदीर, <clears throat> इनको न्यूक्लियर वेपन का जनक माना जाता है उन, उनके देश के लिए। यही रुतबा, यही कद मोहसिन फ़खरीज़ादा का ईरान में। लेकिन वो हमेशा अपने आप को बड़ा छुपा कर रखा, कभी लाइमलाइट में नहीं आए और ख़ामोशी से ईरान के लिए न्यूक्लियर वेपन पे काम करते रहे। हालांकि ईरान अब भी इस बात को इनकार करता है। ये बात, ये जानकारी इसराइल को भी थी 2014 से, लेकिन इसराइल ने तब कोई कदम नहीं उठाया। उसने कहा भी देखते हैं कि क्या कर सकता है, बना भी सकता है कि नहीं बना सकते। धीरे धीरे वक्त भी था। 19 ख़त्म होते होते इसराइल को ये लगा कि शायद मोहसिन फ़खरीज़ादा कामयाब हो जाए और ईरान एक न्यूक्लियर वेपन कंट्री बन जाए। लेकिन तब तक इंटरनेशनल सिनेरियो अलग था। अमेरिका में ट्रंप की सरकार थी और ट्रंप ईरान के दुश्मन और इस मिसाइल प्रोग्राम के भी जो न्यूक्लियर वेपन। इसराइल की अमेरिका से दोस्ती, ट्रंप के साथ बातचीत चल रही थी।
तो तब तक सब कुछ ठीक था। लेकिन हुआ क्या कि ट्वेंटी आते आते अचानक इसराइल को एहसास हुआ कि शायद डोनाल्ड ट्रंप इस बार का चुनाव हार जाए और वो प्रेसिडेंट नहीं रहे। अब दूसरी पार्टी की तरफ से कैंडिडेट जो बाइडन थे, जो अभी प्रेसिडेंट है अमेरिका के, जो बाइडन का बड़ा क्लियर था, उनका ये था कि अगर वो सत्ता में आते हैं, प्रेसिडेंट बनते हैं, तो ईरान के ऊपर जो सैंक्शन लगाए गए हैं और जो न्यूक्लियर बाकी चीज़ों में बहुत सारे में पहले था, वो चीज़ें वो वापस जारी रखेंगे, बहाल रखेंगे। यानी ट्रंप ने जो समझौता कैंसिल कर दिया वो उसको फिर से शुरू कर देंगे। इसका मतलब ये था कि न्यूक्लियर को लेकर चाहे एनर्जी के नाम पर ईरान के रास्ते फिर से खुल जाएंगे और बाइडन एक तरह से ईरान के समर्थक। ये बात इसराइल के गले नहीं उतरी। इसराइल को लगा कि अगर ट्रंप चुनाव हार रहे हैं और बाइडन आ रहे हैं तो इसका मतलब है कि अगर ईरान गुपचुप तरीके से ही न्यूक्लियर वेपन बना रहा है, जो कि ईरान लगातार मना करता रहा है, तो फिर उसे फ़ायदा होगा और बाइडन के साथ समझौते के बाद वो सारी चीज़ें उसे मिलेंगी और वो एटम बॉम्ब या वो सारी चीज़ें बनाने के काबिल हो जाएगा। यहीं से इसराइल ने अब एक साजिश रचनी शुरू की। तब तक इसराइल को ये भी पता था कि मोहसिन फ़खरीज़ादा जो है ये कैपेबल है बॉम्ब बनाने में, न्यूक्लियर। अब इसराइल के लिए ख़तरा था। इसराइल ने कहा कि अगर मोहसिन फ़खरीज़ादा को रास्ते से हटा दिया जाए तो ईरान का न्यूक्लियर प्लान और प्रोग्राम दोनों रुक सकता है, क्योंकि मोहसिन फ़खरीज़ादा के अलावा अगर दूसरा, खुद ईरान ने भी कहा बाद में कि उनकी जगह लेने के लिए फ़खरीज़ादा के कम से कम दो चार साल लगेंगे किसी नए साइंटिस्ट को। तो इसराइल ने अब पहली बार ट्रंप के हार को देखते हुए और फ़खरीज़ादा की कामयाबी को देखते हुए कि वो न्यूक्लियर वेपन बना सकते हैं, उनको मारने की एक साजिश तैयार की। अब मुश्किल ये थी कि ईरान के अंदर घुसकर तेहरान में मोसाद के एजेंट जाएं और मारें, वो बड़ा मुश्किल था। इससे पहले भी ईरान के कई न्यूक्लियर साइंटिस्ट का कत्ल हो चुका है। 2010 से लेकर अब तक करीब ऐसे 10 साइंटिस्ट मारे जा चुके हैं। तो ईरान अपने साइंटिस्ट, न्यूक्लियर साइंटिस्ट को लेकर बड़ा चौकन्ना, और मोहसिन फ़खरीज़ादा को लेकर तो खैर और भी ज़्यादा। कहते हैं चौदह कमांडो चौबीस घंटे उनके साथ, उनके हर मूवमेंट, उनके घर जहाँ पे भी है, सबसे ज़बरदस्त निगरानी। अब इतनी कड़ी सुरक्षा के बीच में मोहसिन फ़खरीज़ादा को मारना सबसे मुश्किल काम, और मोसाद के एजेंट तेहरान जाकर मारें, उसमें फिर ख़तरा यह कि पकड़े जाएं, पकड़े गए तो फिर मौत की सज़ा। तो मोसाद ने सोचना शुरू किया कि कैसे मोहसिन फ़खरीज़ादा को रास्ते से हटाया जाए। 2019 के एंड से ये प्लानिंग शुरू हुई। 20 आते आते इसमें और तेज़ी आई। कहते हैं मार्च 2020 से अब इसराइल और मोसाद ने प्लान करना शुरू किया। तमाम पहलुओं पे सोचने के बाद उन्हें लगा कि तेहरान में जाकर मोसाद के एजेंट ये काम नहीं कर सकते। उन्होंने ईरान के कुछ लोकल एजेंट को फिर अपने साथ मिलाना शुरू किया।
उसके बाद रैकी शुरू हुई कि मोहसिन फ़खरीज़ादा कब कहाँ निकलते हैं, घर कहाँ पे है, कौन-कौन है, गाड़ियों का काफिला कितने बजे चलता है, कितने कमांडो साथ होते हैं, कितनी गाड़ियाँ उस कारवां में साथ होता है। इन सारी चीज़ों की रैकी होने लगी। कुछ ईरान के लोकल एजेंट को इन्होंने अपने साथ मिलाया पैसे देकर। अब यह था कि मारा कैसे जाए। इसके लिए फिर बेल्जियम में बनी एक F N M A G robotic machine gun, ये रोबोटिक मशीन गन बेल्जियम में बनी, इसका इस्तेमाल करने का फैसला हुआ कई बार ट्रायल के बाद। अब सवाल ये था कि इस रोबोटिक मशीन गन को ले तो लिया जाए, लेकिन इसको तेहरान तक कैसे पहुंचाया जाए, क्योंकि इसका पूरा जो वेट था, वज़न था, वो करीब एक टन, और ईरान तक पहुंचाया कैसे जाए तमाम सुरक्षा उसके जांच के बीच। तो फिर ये हुआ कि इसको अलग-अलग पार्ट्स भेजे जाएंगे। 2020 मार्च के बाद ये काम शुरू हुआ। करीब छः महीने तक अलग-अलग किस्तों में इस रोबोटिक मशीन गन के पार्ट्स बेल्जियम के ज़रिए पहले इजराइल तक पहुंचा और फिर इजराइल के लोगों ने अलग-अलग अपने एजेंट के ज़रिए इसे तेहरान तक पहुंचाया। करीब छः महीने या आठ महीने, छः से आठ महीने का वक्त लगा इन सारे रोबोटिक मशीन गन के पार्ट्स को तेहरान पहुंचाने में। अब वहाँ पे ये सारी चीज़ें जब पहुंच गई, नवंबर 2020 की तारीख आ गई, वहाँ पे इन सबको दोबारा असेंबल किया गया। अब ये था कि इसका इस्तेमाल कैसे और कहाँ होगा, रैकी जारी थी। इस दौरान में फिर उन्होंने एक ट्रक लिया, और वो ट्रक ऐसा जो कि ईरान के लोकल निशान का वो ट्रक था, और उस ट्रक के साथ इस रोबोटिक मशीन गन को जोड़ना था और इस ट्रक को उस जगह पार करना था जहां से इस मशीन गन से गोली चलनी थी। अब मशीन गन से गोली चलाने के लिए आपको कोई शख्स चाहिए और आप ईरान के सबसे टॉप न्यूक्लियर साइंटिस्ट को मार रहे हैं, तो सबसे पहले तो जहां से गोली चली उसके आसपास वो गाड़ी उस जगह पे वहाँ की जो ईरान के फोर्सेस हैं वो पहुँचेंगे, बच के निकलना मुश्किल काम है। तो इसीलिए प्लान ये था कि जिस ट्रक से और जिस मशीन गन से ये गोली चलेगी, और इसीलिए इस रोबोटिक मशीन गन को चुना गया कि इसको चलाने के लिए किसी आदमी की ज़रूरत नहीं है, ये अपने आप कंट्रोल होगा सेटेलाइट के थ्रू, और रोबोटिक इसलिए कि एक रोबोट की तरह उसको हुक्म दिया जाएगा और वो फायर करेगा। इसका ट्रायल और रिहर्सल काफ़ी पहले से हुआ। अब उसमें यह है कि एक ट्रक के ऊपर एक मशीन गन रखा हुआ है, मशीन गन को फायर करना है, लेकिन आदमी कोई नहीं है। अब उसमें से गोली चलनी है, न सिर्फ गोली चलनी है बल्कि निशाने पे चलनी है, न सिर्फ निशाने पे चलनी है बल्कि गोली जो चलनी है वो सिर्फ उसी शख्स के हिस्से में आनी चाहिए, उसके आसपास किसी और को नुकसान ना पहुंचे, इस बात का भी ध्यान रखना है।
कहते हैं तेहरान से सैकड़ों मील दूर ईरान के बॉर्डर के बाहर बाकायदा मोसाद के एजेंट बैठे हुए थे। सैटेलाइट के थ्रू सारी चीज़ें वो मॉनिटर कर रहे थे और ये ट्रक उनके कंट्रोल में था, सैकड़ों मील दूर। अब इसमें प्रॉब्लम एक थी कि जो वहाँ से ये ट्रक तस्वीरें और वो भेजता, गाड़ियों का काफिला और जो टारगेट है, उसको वहाँ पहुँचने में और वहाँ से यहाँ इंस्ट्रक्शन देने में एक गैप था टाइम का, और वो गैप भी बेहद मामूली 1.6 सेकंड, मतलब करीब पौने दो सेकंड आप मानकर चलिए का गैप होता था। ये हम लोगों के यहाँ भी होता है, जैसे <clears throat> न्यूज़ चैनल में जो लाइव होता है या जो मैं पढ़ता हूँ, अगर मैं सपोज़ वारदात की एंकरिंग कर रहा हूँ तो जो मैं करता हूँ वो आपके पास आपके टीवी तक पहुँचने में कई सेकंड का उसमें डिले होता है, क्योंकि जो मैं करता हूँ वो पहले सेटेलाइट लेता है और फिर सेटेलाइट के थ्रू टीवी और अलग अलग डिश और एंटीना के ज़रिए घर घर पहुँचता है, तो उसमें टाइम का फ़र्क होता है। सेम यहाँ पे था, लेकिन ये फ़र्क ये था कि जो मोसाद के एजेंट अगर सपोज़, क्योंकि यहाँ पे रोबोटिक मशीन गन है, वो वहाँ पे कंट्रोल कर रहे हैं और अगर उन्होंने बटन दबाया तो यहाँ से जो फायर होगा वो टाइम लेगा 1.6 सेकंड डिले। अब इसमें यह है कि आपका टारगेट आपके सामने, आपको मिलना भी कुछ सेकंड है और यहाँ 1.6 सेकंड को अभी मार्जिन आपको ध्यान में रखना है, तो सेकंड के सौवें हिस्से की भी गलती आपके सारे मिशन को बर्बाद कर सकती है। इस 1.6 सेकंड को लेकर कई बार इन्होंने रिहर्सल किया, उसके बाद आखिर में पाया कि बिल्कुल एक्यूरेट है। अगर इस रोबोटिक मशीन गन से गोली चलानी है तो 1.67 सेकंड पहले कंट्रोल या बटन दबाना होगा। अब ये सारी रिहर्सल सारी चीज़ें हो गई। एक ट्रक तेहरान में एक सड़क के किनारे पार्क है, वो भी पुरानी सी गाड़ी, ऐसा लगे कि जैसे कोई डंप टाइप का है, और उस पर एक मशीन गन इस तरह से रखा हुआ है कि दूर से किसी को दिखाई ना दे। रैकी हो चुकी है। 27 नवंबर 2020, 27 नवंबर 2020 शाम के ठीक 6 बजे अरसब एक जगह है तेहरान में, वहाँ पे मोहसिन फ़खरीज़ादे का घर, ज़बरदस्त सुरक्षा घेरे के बीच में, बिल्कुल वीवीआईपी एरिया, और ये डेली वहीं से निकलते और वहीं से अपने काम पे जाते। शाम 6 बजे 27 नवंबर को फ़खरीज़ादा अपने घर से निकलते हैं किसी फैमिली फंक्शन में जाने के लिए। साथ में उनकी वाइफ थी और उस गाड़ी में ड्राइवर, बाकी आगे पीछे पांच गाड़ियों का और काफिला, करीब छः गाड़ियाँ, सब में कमांडो।
अब ये वहाँ घर से निकलते हैं। इस ट्रक के साथ मोसाद ने एक और गाड़ी का इंतज़ाम किया था और वो गाड़ी ऐसी थी कि जो घर था, जिस घर से ये निकलकर मेन रोड पे आते थे, वहाँ पे एक टर्न था मोड़, तो उस मोड़ पे हमेशा जो है रेड लाइट गाड़ी स्लो हो जाती थी। तो वहाँ पे एक गाड़ी वो तस्वीर लेने के लिए और वो बताने के लिए कि यहाँ से निकल चुकी है, ताकि फिर वो उस निसान ट्रक के उस मशीन गन के रेंज में आ जाए जो दूर खड़ी है। तो पहले इसको सिग्नल देना था एक दूसरी गाड़ी को, ये सिग्नल देना था इसको मोसाद के एजेंट जो तेहरान के बाहर हैं, बल्कि ईरान के बॉर्डर से बाहर हैं, उनके सिग्नल देने के बाद वो तस्वीर से देख के और फिर ट्रक पे मशीन गन को उसको बटन दबाना था। तो ये सारी तैयारी हो गई। 27 नवंबर की शाम 6 बजे गाड़ियों का काफिला निकलता है। काफिला निकलने के बाद जैसे ही उस मोड़ पे आता है, उससे पहले ही वो गाड़ी जो दूसरी गाड़ी थी वो अपना एक तरह से सिग्नल दे देती है। सिग्नल मिलते ही मोसाद के एजेंट दूसरी तरफ अलर्ट हो जाते हैं और टारगेट ये था कि जब वो मोड़ पे आए, चूँकि उस वक्त गाड़ी की रफ्तार स्लो होगी, वहाँ पे निशाना लेना आसान है और निशाना भी कौन ले रहा है, एक रोबोटिक मशीन गन। अच्छा, उस मशीन गन से जो गोलियाँ चलनी उसके झटके से भी थोड़ा सा ट्रक हिले तो ट्रक के हिलने से भी निशाना गड़बड़ा सकता है। इन बातों का भी ध्यान रखा गया। लेकिन ये सारी चीज़ें होने के बाद आखिरकार शाम छः बजे जैसे ही सिग्नल मिलता है, ईरान के बाहर से सेटेलाइट के ज़रिए मोसाद के एजेंट एक तरह से बटन दबाते हैं, यहाँ सिग्नल मिलता है और इस रोबोटिक मशीन गन से एक फायर होता है। वो फायर कार के विंड स्क्रीन के अंदर से सीधे जाकर मोहसिन फ़खरीज़ादे को लगती है गोली। उनके बराबर में उनकी पत्नी बैठी हुई थी, उनकी वाइफ, लेकिन उन्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचता। गोली अपना काम कर चुका और ये सारी तस्वीरें, सारी चीज़ देख रहे हैं। इससे पहले जो दूसरी गाड़ी थी उसने ये बात की भी एक तरह से कंफर्मेशन दे दी थी कि इस गाड़ी के अंदर मोहसिन फ़खरीज़ादा ही हैं, बाकायदा वो फेस स्कैनर और उसके ज़रिए। तो गोली लगती है, गाड़ी का शीशा टूटता है, अचानक ड्राइवर गाड़ी रोकता है, पीछे से तमाम कमांडोज आते हैं, फ़ौरन उनको हॉस्पिटल लेकर जाया जाता है, लेकिन जान नहीं बचाई जाती। ये था पहला पूरे प्लानिंग का हिस्सा। दूसरा ये था कि अब ट्रक से गोली तो चल गई रोबोटिक मशीन गन से, लेकिन अब ट्रक जब एक फ़खरीज़ादा जैसे शख्स की मौत होती है तो आसपास के पूरे इलाके को ज़ीरो इन किया जाएगा, कॉर्डन ऑफ किया जाएगा, तलाशी ली जाएगी। तो उस ट्रक को लेके भागना मुश्किल, और ट्रक को लेके भागेंगे भी तो कहीं ना कहीं पे रोक के चेकिंग पे उसको तलाशी होगी। तो कोई सबूत ना हाथ आए, ये रोबोटिक मशीन गन्स ना हाथ आए, ये सारी प्लानिंग किसकी थी ये कोई सुराग ना लगे। दूसरी साजिश का पहलू ये था कि जैसे ही ये कंफर्म हो जाए कि गोली ने अपना काम कर दिया है, इस ट्रक को उड़ा दिया जाए। जिस ट्रक में रोबोटिक मशीन गन थी उस ट्रक में भी काफ़ी विस्फोटक रखे गए थे, बारूद। कंफर्मेशन जैसे ही हुआ कि गोली सही लगी है और जिनको मारनी थी उसी को लगी है। इसके थोड़ी देर के बाद सारे अलर्ट होते हैं, पुलिस, बाकी लोग सड़क पर। इतनी देर में इस ट्रक में भी धमाका हो जाता है और ट्रक के अंदर जो भी सबूत थे वो सब नष्ट और बर्बाद हो जाते हैं। उसके साथ ही ऑपरेशन पूरा हो जाता है और जो मोहसिन फ़खरीज़ादा हैं उनकी मौत। ये एक बड़ा धक्का था ईरान के लिए, ईरानी नेताओं के लिए और ईरानी न्यूक्लियर प्रोग्राम के लिए, क्योंकि मोहसिन फ़खरीज़ादा के बारे में बाद में ये रिपोर्ट आई कि वो न्यूक्लियर वेपन बनाने के बेहद करीब पहुंच चुके थे और शायद कुछ वक्त में कई ऐसे बॉम्ब जो हिरोशिमा पर गिरे थे उससे ज़्यादा ख़तरनाक बम वो तैयार कर लेते और ये सारी चीज़ें इसराइल को नुकसान पहुंचा सकती थी, इसराइल को परेशान कर सकती थी और इसीलिए इसराइल ने मोहसिन फ़खरीज़ादा को रास्ते से हटाने की ये पूरी प्लानिंग की। इस दुनिया में ये पहला ऐसा इंसिडेंट है जब किसी को मारने के लिए गोली तो चलाई गई, लेकिन ट्रिगर सैकड़ों मील दूर से दबाया गया और बिना किसी इंसान के मशीन गन को चलाए हुए रोबोटिक मशीन गन ने सिर्फ कमांड पे फायर किया और बिल्कुल सटीक फायर किया और ऐसा फायर किया कि आसपास में किसी और को कोई नुकसान नहीं हुआ। इसको लेके ईरान ने कहा था कि वो इस मौत का बदला लेगा जो भी इसके पीछे होंगे। बहुत सारी बातें हुई थी, लेकिन अब खुद इजराइल के एक न्यूज़पेपर ने इस बात का खुलासा कर दिया कि ये पूरा ऑपरेशन, इस ऑपरेशन में जो दो लोग शामिल थे उसको भी कोट किया है उस न्यूज़पेपर ने। तो इस तरीके से मोसाद के जासूस ने एक ऐसे ऑपरेशन को अंजाम दिया जिसको बहुत सारे लोग कहते हैं कि नामुमकिन है, लेकिन अब ये चीज़ ये भी बता रही कि आने वाले वक्त में सेटेलाइट के ज़रिए या इस तरह की चीज़ें कहीं पे भी कोई बैठा हो और दूर दुश्मन को बड़ी आसानी से मार सकता है, प्लानिंग और ये सारी चीज़ें अगर परफेक्ट हो तो। हालांकि फिर बाद में ये भी आई कि इसमें अमेरिका का कोई रोल नहीं था, और लेकिन अमेरिका को इसराइल ने जानकारी दी थी कि वो उसके लिए ख़तरनाक है और वो एलिमिनेट करने के लिए यानी कि रास्ते से हटाने की तैयारी कर रहा है, और कहते हैं कि शायद ट्रंप को इसकी जानकारी थी, ये भी न्यूज़पेपर में कहा गया है। लेकिन अमेरिका ने इस ऑपरेशन में कोई हेल्प नहीं की, या टोटली मोसाद का अपना ऑपरेशन था। हाँ, इसमें ईरान के कुछ एजेंट्स को उसने अपने साथ शामिल ज़रूर किया था। अब इसके आने के बाद ईरान उन एजेंट्स की तलाश में ज़ोरों शोर से जुट गया जिसने मोसाद की मदद की थी, और एक बार ये फिर से मामला जो है वो गर्मा उठा है। तो ये थी कहानी मोसाद के उस ऑपरेशन की जिसको शायद ये कहें कि दुनिया का पहला ऐसा मामला था जहां सैकड़ों मील दूर से गोली चली हो।
तो कहानी में इतना ही, लेकिन मैं दो दिन से आया नहीं, दो तीन दिन बल्कि हो गए और बहुत सारे लोगों की फरमाइश थी, कई crime Tak फैमिली मेम्बर्स के बर्थडे थे, तो सबका जितनी कोशिश है लगभग सभी के नोट करके लाया हूँ। प्रतीक सोंढी साहब हैं गाज़ियाबाद से और इनका आज जन्मदिन है, तो प्रतीक सोंढी साहब हैप्पी बर्थडे, आप हमेशा अच्छे रहें, खुश रहें। आयुष हैं, 26 सितंबर को इनका जन्मदिन था, तो आयुष साहब belated happy birthday. Ragini Sharma ji हैं, 27 यानी कि कल इनका जन्मदिन था। हीरेंद्र दीक्षित जी हैं, इनकी पत्नी है आगरा से, तो इन्होंने भेजा, तो Ragini Sharma ji belated happy birthday. कल मैं था नहीं, वरना कल ही आपको विश करता। जोयाल खिलजी हैं और इनका 25 सितंबर को बर्थडे था। ये ओमान में इनके फादर रहते हैं अहमद खिलजी, और वो दूर हैं तो उन्होंने कहा था, तो हैप्पी बर्थडे जोयाल खिलजी। इसके अलावा ईरा हैं और ये कैलिफोर्निया में रहनी इस वक्त, कोटा के हैं वैसे। 26 सितंबर को इनका भी जन्मदिन था और समन्वय साहब ने भेजा है, तो हैप्पी बर्थडे ईरा, समन्वय साहब की पत्नी है। इसके अलावा शाइस्ता प्रवीण है, इनका भी बर्थडे आज है, तो शाइस्ता हैप्पी बर्थडे। और मोहम्मद इब्रार इन्होंने भेजा है, इनकी बिटिया है ये, तो आप हमेशा अच्छी रहें, खुश रहें। इसके अलावा रोशन यादव हैं और इनका जन्मदिन कल था 27 सितंबर। मनीष यादव ने भेजा है, इनके बड़े भाई हैं, हैप्पी बर्थडे रोशन साहब। इसके अलावा कल्पना भट्ट हैं, 27 सितंबर को इनका भी जन्मदिन था, जश भट्ट जी ने भेजा है, तो कल्पना जी आपको भी बहुत बहुत जन्मदिन की मुबारक बधाई। इसके अलावा मोहम्मद नदीम हैं, रिची एंड विकी हैं सिडनी से, राजीव सिंह हैं, श्वेता निरंजन हैं। इनका ये कहना था कि अभी एक हरियाणा की स्टोरी सुनाई थी जिसमें एक लड़का था जिसने 5 लाख रुपए न देने पर अपने माँ बाप, नानी और बहन को मार दिया। इनका कहना था कि 5 लाख सिर्फ न देने पर क्या कत्ल कर सकता है, और वो तो पैसे वाले लोग थे। तो श्वेता जी बात सिर्फ 5 लाख की नहीं थी, असल में ये 5 लाख ही इसलिए मांग रहा था ताकि ये अपना सेक्स चेंज करा सके ऑपरेशन के ज़रिए, और उसके पिता को ये चीज़ें मालूम थी, तो वो नहीं चाहते थे कि उनका बेटा ऐसा कोई कदम उठाए, तो इसलिए उन्होंने उसको ये पैसे नहीं दिए थे ताकि इस तरह के कोई फालतू का ये ऑपरेशन ना कराए, और इसी से वो गुस्सा हो गया था। इसके अलावा कीर्ति चौकियाल हैं और इनकी सिस्टर हैं श्रुति चौकियाल, जिम कॉर्बेट के मैन ईटर की कहानी सुनना चाहती हैं, तो मैं आपको कीर्ति जी जल्दी सुनाता हूँ। पिंकेश मेहता हैं और ये एक, इन्होंने भी एक कहानी लिखी है, कौन सी कहानी है मैं खुद ही भूल रहा हूँ, लेकिन आपने जो लिखी है मैं जल्दी सुनाता हूँ। नवीन बग्गा हैं और ये द महाराजा वेल की कहानी सुनना चाहते हैं। नवीन साहब जल्दी सुनाता हूँ आपको। रंजय गुप्ता हैं और विजय कुमार गुप्ता चे गोयरा की कहानी सुनना चाहते हैं। प्रसोनजीत घोष हैं और बांग्लादेश से इन्होंने बहुत ही खूबसूरत सा लंबा चौड़ा मेल लिखा है। थैंक यू प्रसन्नजीत साहब, आपको मेल पे मैं जो आपने लिखा उसका जवाब भी दूंगा।
इसके अलावा सूफियान पटेल हैं, चार मीनार की कहानी सुनना चाहते हैं, या हैदराबाद ढूंढना पड़ेगा मुझे। राहुल पेंडाम हैं और आज की कहानी जो है, जो ईरानी साइंटिस्ट की, इसकी फरमाइश भी उन्होंने की थी, तो थैंक यू राहुल पेंदा साहब, पेंदाम साहब। अमित सूर्यवंशी हैं, इसके अलावा अंजलि चौधरी हैं, प्रदीप मिश्रा हैं, संदीप कुमार हैं और ये प्रिंस मर्डर कोटा की कहानी सुनना चाहते हैं, पता करता हूँ ये कौन सी है। इसके अलावा अकरम खान है हैदराबाद से, अरुण चोयाल हैं, दुर्लभ कश्यप गैंगस्टर की कहानी सुनना चाहते हैं, तो मैं अरुण साहब आपने कई बार मेल लिखा है, मैं ज़रूर इसको सुनाता हूँ। विजय कुमार बारले हैं और ये इन्होंने कहानी की लिस्ट और वो मांगी थी, इन्होंने पता नहीं कितनी मेहनत की, आज मैंने देखा करीब जो भी आठ सौ बहत्तर पचहत्तर कहानियाँ होंगी इन सब की इन्होंने एक पीडीएफ और उसके साथ में उसकी हेडलाइन नाम के साथ भेजा है। Thank you Vijay Kumar Barle साहब आपकी इस मोहब्बत के लिए और आपने जो मेहनत की उसके लिए थैंक यू. इसके अलावा निहार बोरा है, 43 मिसिंग स्टूडेंट इन मैक्सिको, इसकी कहानी सुनना चाहते हैं, ये तो मैं जल्दी कोशिश करता हूँ आपको सुनाने की। तो आज कहानी में इतना ही, अब आपसे मुलाकात होगी कल रात नौ बजे किसी नई कहानी के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिएगा। Thank you very much.